कि इसी आई इटी एनसी इए आटी द्वरप्रस्तु थे कक्षा पांच की हिंदी की पाठ्थे पुस्तक रिम जिम का एक पाठ पाठ का शीर्षक है राख की रस्षी लोनपोगार तिब्बत के 32 में राजा सौनग वसैन गामपो के मंत्री थे वे अपनी चाला की और हाजर जवाबी के लिए दूर दूर तक मशूर थे कोई उनके सामने टिकता न था चैन से जिन्दगी चल रही थी मगर जब से उनका बेटा बड़ा हुआ था उनके लिए चिंता का विशय बना हुआ था कारण ये था कि वो बहुत भोला था हुशियारी उससे चुकर भी नहीं गई थी लोन पू गार ने सोचा अ हुआ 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 है हुआ हुआ है मेरा बेटा बहुत सीधा साधा है है मेरे बात इसका काम कैसे चलेगा हुआ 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 एक दिन लोन पोगार ने अपने बेटे को सौ भिरने देते हुए कहा कि तुम कि इन्हें लेकर शहर जाओ अगर इन्हें मारना या बेचना नहीं इन्हें वापस लाना, सो जोके बोरों के साथ, क्यों सो बोरे, वरना मैं तुम्हें घर में नहीं घुशने दूगा, मगर मैं यह सब कैसे, इसके बाद उन्होंने बेटे को शेहर की दरफ रवाना किया, लोनपो गार का बेटा शेहर पहुँच गया, मगर इतने बोरे जोग खरीदने के लिए, उसके पास रुपए ही कहा थे, वो इस समस्या पर सूचने विचारने के लिए सड़क किनारी बैठ गया, क्या करूँ, अब कहां से लाओ मैं इतने बोरे, मेरे तक कुछ समझ नहीं आ रहा है। मगर कोई हल उसकी समझ में ही नहीं आ रहा था, वो बहुत दुखी था, तभी एक लड़की उसके सामने आखड़ी हुई, क्या बात है। तुम इतने दुखी क्यों हो। लोनपो गार के बेटे ने अपना हाल कह सुनाया। अब मैं क्या करूँ। इसमें इतना दुखी होने की कोई बात नहीं। मैं इसका हल निकाल देती हूँ। सचा। इतना कहकर लड़की ने भेडों के बाल उतारे और उन्हें बाजार में पेच दिया। जो रुपए मिले उनसे जौके सौ बोरे खरीद कर उसे घर वापस भेज दिया। यह लो। इतने बोरे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा अब मैं चलता हूँ। हाँ। लोनपुगार की बेटे को लगा कि उसके पिता बहुत खुश होंगे। मगर उसकी आबीती पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया। वे उठकर कमरे से बाहर चले गए। दूसरे दिन उन्होंने अपने बेटे को बुलाकर कहा। पिछली बार भेडों के बाल उतार कर बेचना। मुझे जरा भी पसंद नहीं आया। अब तुम दोबारा उनी भेडों को लेकर जाओ। दोबारा। हाँ। उनके साथ जोके सौ भोरे लेकर ही लोटना। फिर सौ भोरे। हाँ। जे अच्छा ठीक है। एक बार फिर निराश लोनपोगार का बेटा शहर में उसी जगह जा बैठा। नजाने क्यों उसे यकीन था कि वो लड़की उसकी मदद के लिए जरूर आएगी। और हुआ भी कुछ ऐसा ही वो लड़की आई। अरे आगी तुम। उससे उसने अपनी मुश्किल कह सुनाई। अब तो बिना जौ के सौ बोरों के मेरे पिता मुझे घर में नहीं घुसने देंगे। लड़की सोच कर बोली। हाँ, एक तरीका है। उसने भेडों के सींग काट लिये। उन्हें बेचकर जो रुपह मिले। उनसे सौ बोरे जौ खरी दे। बोरे लोनपो गार के बेटों को सौप कर लड़की ने उसे घर भेज दिया। भेडे और जो के बोरे पिता के हवाले करते हुए लोनपो गार का बेटा खुश था। उसने विजई भाव से सारी कहानी कह सुनाई। सुनकर लोनपो गार बोले। उस लड़की से कहो के हमें नौ हाथ लंबी राख की रस्सी बना कर दे। उनके बेटे ने लड़की के पास जाकर पिता का संदेश दोहरा दिया। लड़की ने एक शर्त रखी। मैं रस्सी बना तो दूँगी। क्या। हाँ, मगर तुम्हारे पिता को वो गले में पहननी होगी। हाँ। लोनपो गार ने सोचा। ऐसी रस्सी बनाना ही असंभव है। इसलिए लड़की की शर्त मनजूर कर ली। अगले दिन लड़की ने नौ हाथ लंबी रसी ली। उसे पथर की सिल पर रखा और जला दिया। रसी जल गई मगर रसी के आकार की राख बच गई। इसे वो सिल समेथ लोनपो गार के पास ले गई और उसे पहनने के लिए कहा। यह लीजे राख की रसी। लोनपो गार रसी देखकर जकित रह गए। वी जानते थे कि राख की रसी को गले में पहनना तो दूर उठाना भी मुश्किल है। हाथ लगाते ही वो टूट जाएगी। लड़की की समझदारी के सामने उनकी अपनी चाला की धरी रह गई। बिना वक्त गवाई लोनपो गार ने अपने बेटे की शादी का प्रस्ताव लड़की के सामने रख दिया। क्यों बोलो। धूम धाम से उन दोनों की शादी हो गई। राख की रस्ती अभियाव सुन्रहे थे ये कारिक्रम। पाट समन्वय, डौक्टर लता पांडे, नर्मान संचालन, प्रभुदयाल खट्टर, कलाकार, राजश्री त्रिवेदी, जैमिनी कुमार, प्रमीन शर्मा और नेहा शर्मा, धुन्यंकन, दीपक पांडे और अमिता भट्टी, नर्मान सहयोग, दावुदयाल तथा नर्मान इवं प्रसुति वन्दन अरिमर्दन